United India insurance के सिंप्लीफाइड Agent's portal पे मोटर की पॉलिसी कैसे अंडरराइट की जाती है, ऐसे बहुत से वीडियोस आपको मेरे चैनल पे देखने को मिल जाएंगे, जिसमें मैंने आपको two wheelers, four wheelers, miscellaneous vehicles जिसमें क्रेन और जेसीबी शामिल होते हैं, ये सभी पॉलिसीज अंडरराइट करना बताई हुई हैं। तो फ्रेंड्स, जो आज का वीडियो है, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम United India Insurance के सिंप्लीफाइड Agent's portal पे मोटर की पॉलिसी जिसमें गुड्स कैरिंग व्हीकल शामिल होते हैं, जो ट्रक और पिकअप होते हैं, कैसे अंडरराइट की जाती है, आज के वीडियो इसी पे है। तो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके साथ Nitin Pal और आप देख रहे हैं insurance guru. तो फ्रेंड्स, portal पे United India Insurance का जो सिंप्लीफाइड portal होता है उस पे जीसीवी की पॉलिसी, गुड्स कैरिंग व्हीकल की पॉलिसी कैसे अंडरराइट करनी है, ये जानने के लिए चलिए ले चलता हूं मैं सीधे आपको अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे, जहां पे आप डिटेल में ये सारा प्रोसेस जानेंगे और सीखेंगे कि कैसे United India Insurance के सिंप्लीफाइड portal पे आपने गुड्स कैरिंग व्हीकल यानी कि ट्रक की पॉलिसी अंडरराइट की।
गुड्स कैरिंग व्हीकल COMMERCIAL जिसमें ट्रक और पिकअप शामिल होते हैं, उसकी कॉन्टिन्यू पॉलिसी को United India Insurance के सिंप्लीफाइड Agent's portal पे कैसे अंडरराइट किया जाता है, आज का वीडियो इसी पे है। तो फ्रेंड्स, इसमें मैं आपको एक चीज यहां पे क्लियर करना चाहता हूं कि गुड्स कैरिंग व्हीकल COMMERCIAL उसकी पॉलिसी जो कंटिन्यू पॉलिसी होगी वही पॉलिसी आप सिंप्लीफाइड Agent's portal पे अंडरराइट कर सकते हो। अगर वो पॉलिसी ब्रेक हो चुकी है, पहले की एक्सपायर हो चुकी है, जिसे हम ब्रेक इन पॉलिसी बोलते हैं, तो उस केस में आपको वो पॉलिसी COMMERCIAL व्हीकल की अपनी ब्रांच से अंडरराइट करवानी पड़ेगी। तो फ्रेंड्स, कंटिन्यू पॉलिसी किसी भी कंपनी की हो सकती है, चाहे वो नेशनल Insurance की है, ओरिएंटल की है, न्यू इंडिया की है, रिलायंस की है, किसी भी कंपनी की कंटिन्यू पॉलिसी को आप अपने portal पे अंडरराइट कर सकते हो। अगर आपका रिन्यूअल है तो सिंपली आप पॉलिसी रिन्यू के ऑप्शन पे जाके उसको रिन्यू कर सकते हो, और यूनाइटेड की किसी और ब्रांच या फिर किसी और एजेंट की वो रिन्यूअल है तो उसका अंडरराइटिंग का प्रोसेस सेम रहेगा जो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूं। तो फ्रेंड्स, पॉलिसी अंडरराइट करने के लिए सबसे पहले आप पॉलिसी ट्रांजैक्शन वाले ऑप्शन को ओपन कीजिए, उसके बाद मेक न्यू पॉलिसी को क्लिक कीजिए, उसके बाद आपकी स्क्रीन डाइवर्ट होकर कुछ ऐसी ओपन हो जाएगी। यहाँ पे सिलेक्ट ऑफिस में ऑलरेडी आपका ऑफिस सिलेक्ट होगा, एलओबी में आपको मोटर सिलेक्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैं यहाँ पे मोटर सिलेक्ट कर रहा हूं। उसके बाद आपको सिलेक्ट प्रोडक्ट में जाना है और लायबिलिटी Insurance है या फिर वो फुल Insurance जिसको हम कॉम्प्रिहेंसिव Insurance भी बोलते हैं, और वो है तो आप यहाँ पे मोटर पैकेज पॉलिसी पे क्लिक कर लीजिए। लायबिलिटी की है तो यहाँ पे लायबिलिटी पे क्लिक कर लीजिए, जिसे हम थर्ड पार्टी पॉलिसी बोलते हैं। देख लीजिए आप कौन सी पॉलिसी करने जा रहे हैं, उस तरह से आप इसको सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे मोटर पैकेज पॉलिसी को सिलेक्ट कर रहा हूं, जिसे हम कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी बोलते हैं। उसके बाद यहाँ से इसको सिंपली आप सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद आपकी स्क्रीन डाइवर्ट होके कुछ ऐसी ओपन हो जाएगी।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे पहले क्लास ऑफ व्हीकल सेलेक्ट करना है। तो क्लास ऑफ व्हीकल में गुड्स कैरिंग व्हीकल COMMERCIAL है, तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पे goods carrying other than three wheeler public carrier select करना है। COMMERCIAL VEHICLE के लिए हम पब्लिक कैरियर ही सिलेक्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आपको व्हीकल की रजिस्ट्रेशन सिलेक्ट करनी है, किस स्टेट में व्हीकल रजिस्टर्ड हुआ है। मैं हिमाचल प्रदेश सिलेक्ट कर रहा हूं। उसके बाद हमें व्हीकल का मैन्युफैक्चरर सिलेक्ट करना है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे टाटा मोटर्स सिलेक्ट करूंगा। मैं आपको एक ट्रक INSURANCE करना यहाँ पे आज बता रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे टाटा मोटर्स सिलेक्ट कर लिया। अब टाटा मोटर्स में मेक क्या है व्हीकल का, ये आप आरसी पे देख लीजिएगा। व्हीकल की जो आरसी होगी आप उस पे देख के यहाँ पे इसका मेक सेलेक्ट कर लीजिए। तो फ्रेंड्स देखिए मैं यहाँ पे 1613 सेलेक्ट कर रहा हूँ, जो कि टाटा का एक ट्रक होता है। उसके बाद फ्रेंड्स अगला ऑप्शन है हमारे पास इंश्योर डिटेल्स का। अब यहाँ पे ऑब्वियसली कंटिन्यू पॉलिसी है और रिन्यूएबल होगा, तो यहाँ पे हमें रिन्यूएबल सेलेक्ट करना है। उसके बाद प्रीवियस कंपनी कौन सी है वो हमें यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए नेशनल INSURANCE की पॉलिसी हम करने जा रहे हैं, तो यहाँ पे मैंने प्रीवियस कंपनी लिख ली है। उसके बाद यहाँ पे आप पॉलिसी नंबर लिख लीजिए, जो प्रीवियस पॉलिसी नंबर होगा, प्रीवियस जो पॉलिसी की आप कॉपी होगी उससे उसकी सारी डिटेल्स चेक करके यहाँ पे फिल कीजिए। तो फ्रेंड्स अब मैं यहाँ पे पॉलिसी स्टार्ट डेट सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो ये 2020 में पॉलिसी हुई होगी 29 अप्रैल 2020 को। इसकी एक्सपायरी आएगी 28 अप्रैल। तो फ्रेंड्स ये सारी डिटेल्स आपने प्रीवियस पॉलिसी से देख लेनी है। अगर कोई क्लेम नहीं किया है, गाड़ी ट्रांसफर नहीं हुई है, तो आप देख लीजिए प्रीवियस पॉलिसी में एनसीवी की परसेंटेज कितनी थी। मान लीजिए प्रीवियस पॉलिसी में उसकी 20% एनसीवी है और उसने कोई भी क्लेम नहीं किया है, व्हीकल भी ट्रांसफर नहीं हुआ है, तो यहाँ पे हम 20% सेलेक्ट कर लेंगे। इंश्योर्ड के नेम में आप इंश्योर्ड नेम लिख लीजिए। उसके बाद इंश्योर्ड का एड्रेस आप लिख लीजिए। जब आप इसमें पिन कोड फिल करेंगे तो ये डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे इंश्योर्ड का मोबाइल नंबर लिखना है। उसके बाद फ्रेंड्स अगर आप इस पॉलिसी की पेमेंट सीडी अकाउंट से करना चाहते हैं या फिर आपको कार्ड से पेमेंट करनी है या फिर आपको इसकी पेमेंट चेक से करनी है, ये आप देख लीजिए। और अगर आपको इसकी पेमेंट क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से करनी है या फिर नेट बैंकिंग से करनी है, कस्टमर के ही डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से, तो आपको यहाँ पे ईमेल लिखना जो है वो जरूरी है, क्योंकि जो पेमेंट का लिंक होगा वो कस्टमर की मेल आईडी पे ही जाएगा। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे ईमेल एड्रेस फिल कर दिया है।
उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कस्टमर की डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। तो फ्रेंड्स देखिए मैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल कर रहा हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स आधार नंबर का ऑप्शन है, पैन नंबर का ऑप्शन है। अगर कस्टमर के पास आधार और पैन है तो उसकी डिटेल्स भी आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। अगर नहीं भी आप फिल करेंगे तो आपको पोर्टल पॉलिसी अंडरराइट करने देगा। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स बॉडी टाइप है, तो ये हम ट्रक Insurance करने जा रहे हैं, तो मैं यहाँ पे ट्रक सेलेक्ट कर रहा हूँ। आप देख लीजिए जो ये 1613 है, ये टैंकर है या फिर यूटिलिटी वैन है या फिर किसी भी तरह की किस कस्टमर ने अलग से उसकी बॉडी बनवाई हुई है, तो कस्टमर से पूछ के यहाँ पे उसकी बॉडी सेलेक्ट कर लीजिए। नॉर्मली ये ट्रक ही होते हैं, क्लोज्ड बॉडी होते हैं, तो आप ये सिलेक्ट कर लीजिए। किस ईयर में ये ट्रक बना है आप वो सिलेक्ट कर लीजिए। मंथ यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे रजिस्ट्रेशन किस डेट को हुई है ये आरसी पे लिखा होता है, वहाँ से आप देख के इसकी रजिस्ट्रेशन डेट भी लिख लीजिए। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे इसके इंजन नंबर फिल करने हैं और इसके यहाँ पे चेसी नंबर फिल करने हैं। आपने सभी डिटेल्स जो है वो आरसी से वेरीफाई करनी है। यहाँ पे मैं रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए ये सारी की सारी डिटेल्स आपने आरसी से फिल कर ली। उसके बाद आरटीए सेलेक्ट करना है हमें। आरटीए मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद व्हीकल की आईडीवी प्रीवियस पॉलिसी में जो आईडीवी होगी उससे आपने 10% कम कर लेनी है। मान लीजिए 5 लाख रुपए प्रीवियस पॉलिसी में इसकी आईडीवी रही होगी, तो आपने यहाँ पे 5 लाख में से 10% कम करने हैं, जो कि 4.5 लाख रुपए रह जाएगा। तो आपने यहाँ पे 4.5 लाख रुपए लिख लेना है। इलेक्ट्रिकल एसेसरी मोस्टली ट्रक्स में नहीं लगी होती है, तो आप इसको सभी को ब्लैंक रहने दीजिए। अगर एलपीजी इनबिल्ट गाड़ी होगी तो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, ट्रक्स में नहीं होता है। ये मैं आपको जनरली बता रहा हूँ। आप प्राइवेट कार्स की भी जब पॉलिसी करते हैं तो अगर एलपीजी फ्यूल यूज हो रहा है या सीएनजी यूज हो रहा है तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ट्रक के केस में रहने दीजिए, ये जस्ट मैं आपको आपके नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। और फ्रेंड्स उसके बाद यहाँ पे आप ओडी डिस्काउंट, ओडी डिस्काउंट आप अपनी ब्रांच से कंफर्म कर लें कि आप कितना ओडी डिस्काउंट इस स्पेसिफिक मॉडल पे दे सकते हैं, उतना ही यहाँ पे आप ओडी डिस्काउंट लिख लीजिए। मान लीजिए 60% अलाउ है हमें, तो यहाँ पे हमने 60 लिख लिया। पॉलिसी स्टार्ट डेट ऑटोमेटिकली आ जाएगी, जिस डेट को वो पॉलिसी एक्सपायर हो रही थी नई डेट यहाँ से ऑटोमेटिकली सिस्टम उठा लेगा। उसके बाद आपको मोर कवर एंड इन्फो वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपकी विंडो डाइवर्ट होके ऐसी ओपन हो जाएगी।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत से ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। मैं आपको जो जनरल यूज होते हैं वही ऑप्शन यहाँ पे बताने जा रहा हूँ, जिसमें यह है legal liability to pay driver और क्लीनर। तो यहाँ पे आप टू लिख दीजिए, एक ड्राइवर और एक क्लीनर यहाँ पे इंश्योर्ड हो गए ये टू लिखने से। उसके बाद फ्रेंड्स आपको इसको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपके पास पीए का ऑप्शन आ रहा है। अगर तो ओनर खुद ड्राइविंग करता है उस ट्रक को, तो आपने यहाँ पे उसको पीए कवर दे देना है पंद्रह लाख रुपए का। ट्रक का मालिक है वो, उसने ड्राइवर रखा हुआ है और वो कभी भी ट्रक को नहीं चलाता है, तो आप यहाँ से इसको सिंपली अनचेक कर दीजिए और यहाँ पे नो कर दीजिए और उसके बाद यहाँ से इसको बैक कर दीजिए। और अगर वो खुद से ट्रक को चलाता है तो इसको सिंपली यहाँ पे येस रहने दें और उसके बाद यहाँ पे इसकी सारी की सारी डिटेल्स फिल कर दें। ड्राइविंग लाइसेंस नंबर क्या है, लाइसेंस की एक्सपायरी डेट क्या है और कहाँ से लाइसेंस इशू हुआ है, ये सारी की सारी डिटेल्स यहाँ पे फिल करनी है। और उसके बाद आपको नॉमिनी का नाम फिल करना है और नॉमिनी के साथ क्या रिलेशन है वो चीजें फिल करनी है। ये होगा उस केस में जब ऑनर खुद ट्रक को चलाता है। तो फ्रेंड्स अभी तो मैं इसको नो ही कर रहा हूं और यहाँ पे मैंने इसको नो कर दिया। और फ्रेंड्स उसके बाद हमारे पास आया अदर कवर्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात है जो कि बहुत जरूरी बात है, जो मैं आपको अभी बताने जा रहा हूं। अगर आप COMMERCIAL VEHICLE की ट्रक और पिकअप कोई भी है उसकी INSURANCE करने जा रहे हैं तो इंक्लूजन ऑफ IMT 23 को कभी भी ना भूलें। इसका बहुत नॉमिनल सा प्रीमियम होता है, इसको आप टिक जरूर कर लें। अगर आपने IMT 23 चेक नहीं किया होगा, IMT 23 का कवर नहीं दिया होगा, तो जो उसका फ्रंट होता है, ट्रक का फ्रंट होता है, जिसमें कि हेडलाइट, हेडलैम्प्स, टायर, ट्यूब्स और फ्रंट जो शीशा होता है वो इसमें कवर नहीं होगा अगर आपने इसको IMT 23 को चेक नहीं किया है। तो फ्रेंड्स ये ध्यान दे के आप इसको IMT 23 को टिक कर लें। उसके बाद फ्रेंड्स यहां से आप इसको बैक कर लें और जब आप बैक कर लेंगे तो आप फिर से होम पेज पे पहुंच जाएंगे, मेन पेज पे पहुंच जाएंगे। तो फ्रेंड्स अब आपको सिंपली यहां से कंप्यूट प्रीमियम के ऑप्शन पे जाना है। देखिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पे इसको ओके कर रहा हूं। अब ये हमारा प्रीमियम कैलकुलेशन का प्रोसेस शुरू हो चुका है। तो फ्रेंड्स कंप्यूट प्रीमियम के बाद देखिए आपके सामने स्क्रीन ऐसी ओपन हो जाएगी, जिसमें आपको यहाँ पे जब आप देखेंगे तो टोटल प्रीमियम जो है इसका 41,170 शो हो रहा है। अगर आप इसकी वर्कशीट देखना चाहते हैं तो आप सिंपली यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और आपके सामने इसकी पूरी की पूरी वर्कशीट शो होनी शुरू हो जाएगी, जिसमें आपको बेसिक ओडी कितना प्रीमियम है, आईएमटी जो हमने IMT 23 सिलेक्ट किया था उसका देखिए प्रीमियम 534 रुपीस आ रहा है, जिसमें cover of lamps, tyre tubes etcetera दिख रहा है। अगर हम IMT 23 चेक या उसको टिक नहीं करते तो ये वाले कवर जो है वो कस्टमर को नहीं मिलने थे और छोटे से प्रीमियम के लिए कस्टमर का ज़्यादा कवर का लॉस होता है, इसलिए आप I M T twenty three को हमेशा टिक कर लीजिए। पब्लिक लाइबिलिटी बी ऑप्शन में आपको बेसिक थर्ड पार्टी दिख जाएगा, legal liability to pay drivers जिसमें हमने I M T twenty eight को चेक किया था, वो hundred rupees fifty fifty rupees का ड्राइवर का और क्लीनर का प्रीमियम यहाँ पे आ रहा है। और फ्रेंड्स उसके बाद देखिए ये टोटल हो गया और उसके बाद आप इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ये 571 और 4010 ये इसका जीएसटी लगेगा और टोटल प्रीमियम होगा 41,170। तो ये दो जीएसटी इसलिए लगे हैं क्योंकि बेसिक पे जो जीएसटी लगता है वो 12% होता है और थर्ड पार्टी ये वाला जो ऑप्शन होता है इस पे 18% जीएसटी लगेगा। इस पोर्शन पे आपको 12% जीएसटी लगेगा। तो फ्रेंड्स जो टोटल प्रीमियम है वो 41,170 हो गया। तो फ्रेंड्स अब देखिए हम फिर से मेन पेज पे आ जाते हैं। मेन पेज पे आने के बाद इसको यहाँ से अपडेट कर देंगे। लेकिन फ्रेंड्स मैं यहाँ पे आपको एक और चीज बताना चाहता हूँ। जब आपने ट्रक का मॉडल यहाँ पे डाला है तो उसका ग्रॉस व्हीकल वेट आप उसकी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट पे चेक कर लें। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ग्रॉस व्हीकल वेट 16,200 केजीज है। तो मैक्सिमम ये गाड़ियों का 16,200 केजीज ही होता है। किसी गाड़ी में ये 18,500 भी होता है। तो आपने ऊपर से यहाँ से इसको स्क्रॉल अप कीजिए और ये जो मेक है यहाँ से आपने चेंज कर लेना है। कुछ मेक्स के 18,500 भी आपको मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये आपने देख लेना है ग्रॉस व्हीकल वेट कितना है, उस हिसाब से यहाँ पे आप मेक को चेंज कर लें, क्योंकि ग्रॉस व्हीकल वेट पे ही प्रीमियम भी डिपेंड करता है और जो आरसी में ग्रॉस व्हीकल वेट होगा वही हमें COMMERCIAL VEHICLE के पॉलिसी में भी ग्रॉस व्हीकल वेट सेम रखना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स अब आप सिंपली यहाँ से इसको पॉलिसी को अपडेट कर लें और अपडेट करने के बाद आपको पता है कि पॉलिसी में सीडी अकाउंट से कैसे पेमेंट की जाती है, कार्ड से कैसे पेमेंट की जाती है या फिर चेक से कैसे पेमेंट अपडेट की जाती है, वही वाले आप ऑप्शंस चूज कीजिए। मैं इसको यहाँ से अपडेट इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि अगर मैं इसको अपडेट करता हूं तो ये प्रपोजल सेव हो जाएगा। तो फ्रेंड्स क्योंकि पेमेंट्स कैसे की जाती हैं ये नॉर्मली सभी को पता है। UNDERWRITING के बहुत से वीडियोस मैंने पहले भी बनाए हुए हैं, किसी को नहीं पता कि पेमेंट कैसे की जाती है तो मेरा कोई भी पिछला UNDERWRITING का वीडियो आप देख लें। तो फ्रेंड्स इस हिसाब से आप किसी भी कंटिन्यू INSURANCE पॉलिसी को जो COMMERCIAL VEHICLE की होगी जिसमें ट्रक और जेसीबी या फिर ये पिकअप होते हैं महिंद्रा के, वो शामिल होते हैं, उसको आप अंडरराइट कर सकते हैं। जेसीबी भी COMMERCIAL होते हैं, लेकिन वो मिसलेनियस व्हीकल में काउंट होते हैं। मिसलेनियस व्हीकल की पॉलिसी की UNDERWRITING कैसे की जाती है उसका एक डेडिकेटेड वीडियो मैंने पहले से बनाया हुआ है। अगर किसी को देखना है कि जेसीबी की पॉलिसी कैसे करनी है तो फिर वो मेरे वीडियोस चेक कर लें, वहां पे आपको मिसलेनियस व्हीकल की पॉलिसी कैसे अंडरराइट करनी है इस नाम से वीडियो मिल जाएगा।
तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो जिसमें आपने देखा कि कैसे हमने सिंप्लीफाइड Agent's portal पे गुड्स कैरिंग व्हीकल, ट्रक या पिकअप की पॉलिसी अंडरराइट की। तो फ्रेंड्स, आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप मुझे comment section में जरूर बताइएगा, और इस वीडियो से रिलेटेड या फिर Insurance से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो वो भी आप मुझसे comment section में पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही है। जल्द एक नए टॉपिक के साथ और एक नए वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी। और फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और अगर आप फिर से मेरे चैनल पे आए हैं तो आपका धन्यवाद। और सब्सक्राइब करते हुए फ्रेंड्स आपने बेल आइकन बटन को दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ताकि आप मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले अपने मोबाइल पे पा सकें। तो आज के लिए इतना ही है। जय हिंद, जय भारत।